हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Anji khad प्रोजेक्ट की। तो ये जो प्रोजेक्ट है जम्मू कश्मीर में जा, बनने जा रहा है। दरअसल ये एक केबल ब्रिज है जो कि konkan railway corporation द्वारा बनाया जा रहा है। जो ये कोंकण रेलवे है, इसका जो Headquarter है वो navi mumbai में है और इसके जो फाउंडर हैं वो है श्रीधरन जी। चलिए बात करते हैं इसकी कुछ डिटेल्स की कि कैसे, कितनी लेंथ है, कितनी हाइट पर है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पॉइंट आता है कि ये एक केबल ब्रिज है। केबल ब्रिज यानी कि इसमें केबल्स का यूज़ किया गया है ब्रिज को सपोर्ट देने के लिए। ये रेलवे के द्वारा पहला बनाया गया, यानी कि हमारे इंडिया का पहला केबल ब्रिज है जो कि रेलवे के द्वारा बनाया गया है, या कि मतलब कि जो कि रेल सर्विस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इसकी जो हाइट है वो है 331 मीटर अबव रिवर बेड, यानी कि रिवर के सरफेस से 331 मीटर ऊपर ये बनाया जा रहा है और ये बनाया जा रहा है चेनाब रिवर पर। इसकी जो लेंथ है वो है चार सौ तिहत्तर पॉइंट दो पाँच मीटर। इसका जो एम्बैंकमेंट है यानी कि तटबंध, यानी कि कोस्ट के पास जो तट से जुड़ा हुआ इसका हिस्सा है वो है चौरानवे मीटर का। इसमें नंबर ऑफ केबल जो यूज़ हो रहे हैं वो है 96, यानी कि छियानवे केबल इसमें यूज़ होंगे। और ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज हो जाएगा। अभी बना नहीं है, बनेगा। बनने के बाद ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज हो जाएगा। ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा कटरा टू रियासी, ये दो जम्मू कश्मीर के हैं, लोकेशन है जम्मू कश्मीर में, तो कटरा को रियासी से जोड़ देगा। और जो ये कटरा है और रियासी है, इन दोनों को अलग करती है चेनाब। चेनाब इनको अलग करती है। तो जो ये ब्रिज है चेनाब रिवर पर बनाया जा रहा है। चेनाब रिवर जो कि हिमाचल के बारालाचा दर्रे से निकलती है। ये है केबल ब्रिज, ऐसा होता है, इसमें केबल्स होते हैं यहाँ पर, एक लॉन्ग केबल होगा सपोर्ट के लिए और उससे जो है वेरिएबल लेंथ के केबल्स सपोर्ट के लिए लटके रहते हैं। इसमें 96 केबल का इस्तेमाल हो रहा है और 473 मीटर ये लंबा है। याद करने की बात जो है वो है कि ये बनाया किसके द्वारा जा रहा है, तो कोंकण रेलवे इसको बना रहा है जम्मू कश्मीर में कटरा को रियासी से जोड़ने के लिए, ताकि वहाँ का जो जर्नी है, ट्रैवलिंग टाइम है, वो कम हो सके और प्रॉपर टाइम पर डिफेंस के मटेरियल या फिर लोगों का आवागमन वहाँ इजीली हो सके। तो ये था आज का टॉपिक। आई होप आपको अच्छा लगा हो। Thanks for watching. Thank you.